दोस्तों, आज मैं जो है आपको इस वीडियो में बताऊंगा, आप जो है अपनी मुर्गी के जो बच्चे निकलवा रखे हैं आपने, जो छोटे चिक्स हैं, उन्हें जो है आप कब जो है मुर्गी से अलग करना चाहिए, वो तरीका मैं आज आपको बताऊंगा। मैं किस तरीके से अपनी मुर्गियों को पालन पालता हूं तो मैं वो तरीका आपको बताऊंगा। वैसे तो बच्चों को अपनी माँ से अलग नहीं करना चाहिए, लेकिन इसके कुछ जो है एक इंडिकेट होते हैं मुर्गियों के। जब मुर्गियों के बच्चे जो है, जैसे देसी मुर्गी आप मुझे देख रहे हैं आप वीडियो में, ये मुर्गी जो है तीन चार महीने तक जो है, चार महीने तक भी अपने बच्चों को अलग, अपने से अलग नहीं करती। और चार महीने के ऊपर के जब बच्चे हो जाते हैं, जब उन्हें जो है ठोंग मारना जो शुरू कर देती है। जब वो मुर्गी आपकी ठोंग मारना शुरू कर दे तो आपको जो है उन बच्चों को जो है स्वयं ही जो है अलग कर देंगे अपना आप ही। लेकिन आज मैं जो है आपको इस वीडियो में बताऊंगा, आप जो अपनी मुर्गी को, कुड़क मुर्गी को बैठाएंगे, उसके जो है क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है और क्या तरीका है, वो मैं आपको इस वीडियो में बनाऊंगा। वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, जैसे कि मान लो मुर्गी ने जो है एक महीना लग जाती है अंडे देने के लिए। मुर्गी आपकी बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह या बीस जो भी अंडे देगी तो वो लगभग जो है एक महीना जो है अंडे देने में लगा देती है। एक महीना हो गया और उसके बाद में जो है वो मुर्गी फिर जो है हैचिंग अंडे के लिए आप कुड़क हो जाएगी और अंडे को आप बिठाओगे अंडे हैच के लिए, तो वो मुर्गी जो है कम से कम इक्कीस दिन या बाईस दिन वो ले जाएगी। इक्कीस दिन में वो लगभग जो है दो महीने का प्रोसेस जो है वो अंडे देने में और जो है बच्चे हैच करने में निकल जाएगा। दो महीने हो गए और चार महीने जो है यदि आप उन्हें पालते हैं, मुर्गी सब के साथ पलवाते हैं, मुर्गी उनकी अच्छी केयर कर लेती है, ठीक ठाक पाल देती है, लेकिन चार महीने हो गए वे तो छः महीने में जो है मुर्गी सिर्फ बच्चों को पालने में उन्हें निकाल दिया। तो मैं कहता हूँ आपको, मैंने जो है अपनी मुर्गी को जो ये बच्चे जो देख रहे हैं, मैंने इन मुर्गी को बच्चों को सिर्फ दो महीने मुर्गियों के साथ रखा था, क्योंकि मुर्गी जो है दूध तो पिलाती नहीं, जो जो भूखे हो जाएंगे ये, तो इस वजह से जो है मैंने जो है दो महीने के बाद ही जो है अपने ये मुर्गियों से जो है अलग कर दिए हैं। आप जो हैं अलग मुर्गी को बच्चों को जब ही करें यदि आप जो है अच्छे से केयर करना जानते हों, किसी के दूसरे के भरोसे ना रखें, अपन जो है आप स्वयं ही जो है उन बच्चों की केयर करें, तो ये तरीका बहुत ठीक रहेगा, ठीक है। और मैं बता दूं आपको तो डेढ़ क्या नाम है, एक महीना हो गया अंडे देने में और इक्कीस दिन हो गए बच्चे हैच करने में और दो, दो महीने हो गए इसके अंडे को बच्चे को पालने में, तो चार महीने हो गए। और मैंने जो है इस मुर्गी को कर दिया है बच्चों से अलग। अलग करने के बाद में बच्चों को जो है मैंने बिल्कुल इस तरीके से दूर ले गया इनको, आपको जो है इस तरीके से दूर ले जाने हैं ताकि बच्चों के जो है ना इसमें आवाज़ भी नहीं आनी। मुर्गी मुर्गियों में छोड़ देनी है और बच्चों को पालने हैं अलग, ठीक है। इस प्रोसेस से जो है मुर्गी एक महीने के अंदर ही जो है दोबारा अंडों को आ जाएगी, क्रॉसिंग पर आ जाएगी, ठीक है। ये तरीका है। तो इसमें जो है आपको एक साल में हो सकता है कि आप जो है दो झोल जो है बच्चे निकलवा सकते हैं।
तो ये तो हो गया फ़ायदा कि हम जो है एक साल में दो बार बच्चे निकलवा सकते हैं। अब नुकसान क्या है? नुकसान ये है कि यदि मान लो हमने जो है बच्चे निकलवाए और उसे बच्चों से अलग कर दिया दो महीने के बाद, फिर वो दोबारा मुर्गी जो क्रॉसिंग पर आ गई, फिर जो अंडे पर आ जाएगी, तो बच अंडे जो है वो मुर्गी के पेट से निकल रहे हैं, उसकी बॉडी में जो है जो मिनरल है, जो विटामिन है, जो कैल्शियम है, उस मुर्गी से जो है सब कुछ कम होने हैं। तो मैं बता दूं आपको, मुर्गी जो है बहुत कमज़ोर हो जाएगी, ये जो है एक दिक्कत भी है। तो मुर्गी को जो है अब हो सके तो उसे पूरा सीजन दें अपने बच्चे को पालने में, ठीक है दोस्तों। और बच्चों को जो है अच्छे से अच्छा केयर करें, अच्छे से अच्छे खुराक दें, ताकि बच्चे जो है आपके ठीक ठाक पल जाएँ मुर्गी के, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी, बढ़िया लगी होगी। बस आप चैनल पर यूँ ही बने रहिए, जुड़े रहिए दोस्तों। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।